निफ्टी अभी ऑल टाइम हाई हो चुका है, यानी 20,000 मार्क क्रॉस हो चुका है। तो ऐसे में आप और मेरे जैसे रिटेल इन्वेस्टर को इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, तो ऐसे में ये सवाल उठ के आता है। तो चलिए इस वीडियो में इसके बारे में डिस्कस करते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें एक चीज समझनी होगी कि नेक्स्ट ईयर यानी 2024 में केंद्र सरकार का ELECTION होने वाला है, यानी प्राइम मिनिस्टर ELECTION होने वाला है। तो ऐसे में हमें ये चीज अभी समझना होगा कि वन ईयर बिफोर यानी ELECTION से एक साल पहले एंड ELECTION का एक साल के बाद एग्जैक्टली स्टॉक मार्केट में क्या हुआ है। चलिए लास्ट पांच ELECTION का डाटा इस वीडियो में हम देखते हैं एंड जानेंगे फिर कि एग्जैक्टली यहाँ पे क्या हुआ है। तो let's come to my screen, मैं आपको दिखाता हूं कि एग्जैक्टली यहाँ पे डाटा क्या शो कर रहा है। सो फ्रेंड्स, आप अभी ये चार्ट को देख सकते हो, Nifty in years before general election. ये जो ग्राफ मैं आपको दिखा रहा हूं अभी, आपने देखा होगा यहाँ पे कि 1998 से लेकर 2018 तक ये जो ग्राफ मैं आपको दिखा रहा हूं, ये ग्राफ ELECTION का वन ईयर बिफोर का ग्राफ है। यानी आप अगर ध्यान से देखोगे यहाँ पे 1998 में यानी 99 में ELECTION हुआ था, तो 1998 में मार्केट डाउनफॉल हुआ था। यहाँ पे यहाँ पे देखो आप जो रेड बार देख रहे हो, ये रेड बार मतलब मार्केट डाउन हुआ है। अगर 2003 का डाटा देखोगे तो यहाँ पे देखो 50% से भी क्रॉस हो चुका था, यानी just one year before market तेजी से भागा है। फिर 2009 में जो ELECTION आता है यानी 2008 में डाटा आप देखोगे तो यहाँ पे मार्केट गिरा हुआ आपको मिलेगा। बट उसके बाद जब मोदी जी जब ELECTION जीत के आए थे 2013 में, यानी 2014 में ELECTION हुआ था, तो 2013 का डाटा अगर आप देखोगे यहाँ पे भी मार्केट ऊपर उठा है, इतना ज्यादा नहीं उठा है बट मार्केट उठा है। एंड 2018 में यानी 2019 में फिर से जब चुनाव हुआ उससे पहले आप देखोगे तो यहाँ पे भी मार्केट ऊपर उठा है। तो मैं आपको क्यों ये चीज दिखा रहा हूं, अभी इसका भी समझ में अभी आ जाएगा। अगर यहाँ पे आप डाटा देखोगे, मैं आपको कंप्लीट और एक ग्राफ दिखा रहा हूं, तो 1998 में देखोगे तो मैं फरवरी से लेकर दिसंबर तक मार्केट में यहाँ पे डाटा मैं आपको चार्ट में दिखा रहा हूँ। फिलहाल ये जो डाटा है मैं वेराइटी वेबसाइट से लेकर आपको दिखा रहा हूँ, ये मेरा मनगढ़ंत कहानी नहीं है, तो आप ध्यान से देखिएगा। और यहाँ पे जो टेक्स्ट लिखा है आप पढ़ सकते हो, during 1998 the index show a high of 1212.75 on April 21 and low of 808 यानी 808 on October 20। तो delivering negative return of 18.22% during the year. यानी दो हज़ार, अ, 1999 का जब ELECTION हुआ था उससे पहले जो वाजपेयी जी आने वाले थे उस समय आप देखोगे तो यहाँ पे मार्केट डाउन हुआ है। बट अगर आप उसके बाद देखोगे 2004 का जब ELECTION हुआ, यानी इसके पहले 2003 में जो डाटा है आप देखोगे, यहाँ पे आप देखोगे कि the benchmark deliver outstanding return of 70.86 in 2003। तो यहाँ पे आप डाटा देख सकते हो कि 2003 में भी मार्केट तेजी से भागा है। उसके बाद अगर आप देखोगे यहाँ पे 2008 का मैं मेरा डाटा दिखाऊंगा तो यहाँ पे देखोगे भयानक मार्केट में गिरावट हुआ है। The index peaked in January in the backdrop of the global financial crisis. अगर आप सभी को पता होगा 2008 में ग्लोबल मंदी आए थे, यानी जो सारे विश्व में मंदी आई थी उसके बदौलत यहाँ पे मार्केट में डाउनफॉल हुआ था। तो ये ELECTION के वजह से कुछ इफेक्ट इतना कुछ हुआ नहीं था। तो ग्लोबल मंदी के कारण यहाँ पे मार्केट काफी डाउनफॉल हुआ है। अगर आप देखोगे यहाँ पे 51.84% मार्केट डाउन हुआ था। बट नेक्स्ट अगर आप 2013 का डाटा देखोगे तो फिर से यहाँ पे आप देखोगे मार्केट थोड़ा सा तेजी से भागा है, यहाँ पे सितंबर में फिर से गिरा है, फिर आप ELECTION आते आते आप देखोगे यहाँ पे मार्केट यहाँ पे उठा है। अगर आप ग्राफ को समझ पा रहे होंगे तो आप देखोगे यहाँ पे मार्केट ऊपर उठा है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट डाटा क्या दिखाता है। 2019 से पहले 2018 का डाटा अगर आप देखोगे यहाँ पे फिर से आप देखोगे कि यहाँ पे it's year low of 9998 in March, यानी 9998 यानी 10000 के करीब था मार्केट। उसके बाद मार्केट बहुत ऊपर तेजी से भागा ट्वेल्व इलेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, फिर से नीचे आया नवंबर, फिर से आप देखोगे लास्ट प्राइस में जनवरी 19 का दिखा रहा हूँ 2019 का, तो यहाँ पे भी डाटा दिखा रहा है कि मार्केट ऊपर उठा है। इसका मतलब क्या है, आप यहाँ पे देखोगे जो मैं आपको डाटा दिखाया कि एग्जैक्टली दो बार मार्केट डाउन हुआ है, बाकी जो तीन बार है मार्केट ऊपर उठा है, यानी ELECTION से पहले ये मार्केट भागा है, मार्केट रिटर्न दिया है। तो एग्जैक्टली सवाल अभी ये उठ के आता है कि ELECTION YEAR में एग्जैक्टली ये क्यों होता है। तो आपको यहाँ पे एक चीज और समझनी होगी कि सभी गवर्नमेंट, चाहे वो कांग्रेस हो चाहे वो बीजेपी हो, वर्ल्ड में किसी का भी गवर्नमेंट आप ले लो, चाहे आप यूएस का ले लो चाहे आप किसी कंट्री का भी ले लो आप, तो यहाँ पे सभी चाहते हैं कि हम ELECTION जीत के आए। मैं इरेस्पेक्टिव ऑफ ऑल पार्टी, सारे पार्टी जो होते हैं पॉलिटिकल पार्टी, वो चाहते हैं कि हम ELECTION जीत के आए। तो हम जीतने के लिए क्या कर सकते हैं ना, लोगों के हाथ में पैसा दो। अब लोगों के हाथ में अगर पैसा आएगा तब लोग एक्सपेंस करेंगे इकोनॉमी में, और इकोनॉमी में जब पैसा एक्सपेंस होता रहेगा तो इकोनॉमी ग्रो होगा अल्टीमेटली और स्टॉक मार्केट ग्रो होगा। बट सवाल अभी ये नहीं है कि इकोनॉमी ग्रो होगा, सवाल अभी ये है कि लोगों के हाथ में पैसा कहाँ से आता है। अब रिपो रेट को आपको थोड़ा समझना होगा। रिपो रेट क्या है? तो रिपो रेट में क्या होता है कि इंटरेस्ट, जैसे मानो आप बैंक में गए और वहां पे आप पर्सनल लोन कर लिया और यहाँ पे आपको 10%, 11%, 12-13% आपको इंटरेस्ट देना होता है। सिमिलरली जो बैंक से आप पैसा लेने के लिए जाते हो, लेट्स से आप किसी एक्सिस बैंक में गए पर्सनल लोन लेने के लिए, अब बैंक कहाँ से पैसा लाके देगा, तो बैंक भी लोन करता है आरबीआई से। अब आरबीआई जो इंटरेस्ट रेट में देता है उसे कहते हैं कि रिपो रेट। तो यहाँ पे अगर रिपो रेट आरबीआई ज्यादा करेगा तो बैंक को ज्यादा इंटरेस्ट में पैसा मिलेगा, फिर आपके हाथ में पैसा आते आते आपको भी ज्यादा लोन इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। अगर आरबीआई रिपो रेट कम करता है तो फिर आपको लोन सस्ते रेट में मिलेगी। अब लोन अगर आपको सस्ते रेट में मिलेगी तो आपके हाथ में पैसा आएगा, कोई भी जाके लोन करने के लिए सोचेगा। तो एग्जैक्टली मैं आपको यही बोल रहा हूँ, यही समझाने के लिए ट्राई कर रहा हूँ। तो लेट्स चेक द डाटा। अगर आपको मैं रिपो रेट का डाटा दिखाऊं तो आप मेरे ये ग्राफ अभी देख सकते हो कि RBI repo rate history from 2000 to 10th अगस्त 2023, ये अगस्त तक का डाटा मेरे पास है। आप अभी यहाँ पर देखोगे जब ELECTION YEAR है यानी 2009 का आप देखोगे कि यहाँ पे 2005 दिखा रहा है, 2010 दिखा रहा है। अगर आप ग्राफ को थोड़ी सी ध्यान से समझोगे, यहाँ पे मैं मार्क करवा रहा हूँ, यहाँ पे देखो जो ELECTION YEAR के आसपास यहाँ पे रिपो रेट कम हुआ है।
2014 में थोड़ा सा ज्यादा था, उसके बाद थोड़ा सा कम हुआ है, फिर 2019 में, 2019 में भी रिपो रेट कम हुआ है। तो सवाल ये है यहाँ पे कि आरबीआई रिपो रेट कम क्यों करता है? मैंने आपको पहले बोला कि आरबीआई रिपो रेट जब कम करता है, जो पर्सनल आई मीन जो बैंक्स होते हैं, जो कमर्शियल बैंक होते हैं, उनके पास पैसा सस्ते रेट में आता है। और जब पैसा आएगा उनके पास तो बैंक क्या करेंगे, पैसा लेके तो <laughs> अगरबत्ती लेके बैठेंगे नहीं, तो लोन प्रोवाइड करेंगे, सस्ते रेट में लोन देंगे, हाउस लोन सस्ते होंगे, तो लोगों के पास पैसा आएगा। लोगों के पास पैसा जब आता है, अल्टीमेटली आप ही बोलो, अगर आप, आप अभी लोन खोज रहे हो कुछ खर्चा करने के लिए, से आपको गाड़ी खरीदनी हो और गाड़ी खरीदने के लिए आपको 15 लाख रुपए चाहिए, आप अभी सोच रहे हो भाई बहुत इंटरेस्ट रेट है, मैं अभी लोन नहीं करूंगा। अचानक अगर आप रिपो रेट कम हो जाता है और इंटरेस्ट रेट अभी बैंक घटा देता है, लेट से आप अभी गाड़ी लोन करने के लिए जा रहे हो तो आपको एट नाइन परसेंट लेट से मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ मिल रहा है, और लेट से कि आपको 6% में मिलेगा, तो आप क्या छोड़ोगे? तो आप भी अल्टीमेटली लोन लोगे, और जब लोन लोगे तो आप गाड़ी खरीदोगे। तो ऐसे ही सारे लोग यही करते हैं कि पैसा खर्चा करते हैं, और जब पैसा खर्चा करते हैं इकोनॉमी में इकोनॉमी ग्रो होगा, और इकोनॉमी जब ग्रो होगा मार्केट में भी इन्वेस्टमेंट आएगा और मार्केट भी तेजी से भागेगा। तो यही मैं आपको समझाने के लिए ट्राई कर रहा हूँ। तो द मेन पॉइंट मैं यहाँ पे हाईलाइट करना चाहता हूँ कि ये सिनेरियो में मार्केट जब ऑल टाइम हाई में है तो यहाँ पे जो डाटा मैंने आपको दिखाया, जो डाटा अभी ELECTION YEAR का डाटा ग्राफ जो भी मैंने आपको दिखाया, ये डाटा के हिसाब से मैं अगर एनालाइज सही से कर पा रहा हूँ तो मार्केट यहाँ पे 21,000 तक जा सकता है या फिर उससे भी ऊपर जा सकता है। देखो मैं ये गारंटी नहीं दे रहा हूँ, इवन मैं क्या, कोई भी इन्फ्लुएंसर, कोई भी सेबी रजिस्टर्ड एडवाइजर भी आपको गारंटी नहीं दे पाएगा। तो मुझे ऐसा लग रहा है जो डेटा बोल रहा है, डेटा के हिसाब से मैं अगर सही से एनालाइज कर पा रहा हूं तो ये मार्केट 21,000 क्रॉस हो सकता है। अब सवाल ये है कि यहाँ पे अभी लोगों के पास पैसा आ कहाँ रहा है, क्योंकि यहाँ पे तो इन्फ्लेशन भी काफी हाई है इंडिया में अभी, और यहाँ पे भी आपका रिपो रेट भी कम हुआ नहीं है, तो लोगों के पास पैसा कैसे आ रहा है? यहाँ पे ना आप और मेरे जैसे रिटेल इन्वेस्टर कितने पैसे इन्वेस्ट करते हैं, यहाँ पे और एक चीज होता है दैट इज एफ आई आई, यानी फॉरेन इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टमेंट। जो आउट ऑफ इंडिया का जो लोग होते हैं, बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशन होते हैं, तो यहाँ पे जहाँ पे मार्केट ग्रो होता है, थोड़ा चांसेस होता है, they are very smart and वो लोग बहुत काफी heavy amount, million billion of dollar यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करते हैं। अब ये डाटा आपको दिखा रहा हूं तब आपको जाके आपको समझ में आएगा। अब, अब अगर आप ये ग्राफ देखा, देख पा रहे होंगे मेरे स्क्रीन पे, आप देखोगे ये अगस्त तक जो डाटा है मेरे पास 2023 का, आप देखो जो ग्राफ है जितने नीचे दिखा रहा हूं ना, ये ताइवान हो गया, ब्राजील हो गया, इंडोनेशिया हो गया, ये सब कंट्री से वो लोग पैसा ला रहे हैं, यानी जो भी इन्वेस्टमेंट किया गया था स्टॉक मार्केट में सारे निकाल रहे हैं। सबसे ज्यादा ताइवान से निकाला है। बट अगर आप इंडिया का बात देखोगे तो 1100 यानी 1000 मिलियन डॉलर यहाँ पे आ चुका है। जो डाटा मेरे पास अभी है, मैं आपको ये ग्राफ दिखा रहा हूँ, ये ब्लूमबर्ग का डाटा है। ये डाटा कह रहा है कि इंडिया में भी एफडीआई आ रहा है, एफआईआई आ रहा है, तो इसीलिए वो लोग पैसा इन्वेस्ट करते हैं। और जब मार्केट में वो लोग बहुत अपॉर्चुनिस्टिक्स होते हैं, और जब मार्केट में तेजी भागेगा, मार्केट जब बाहर बढ़ेगा तो मार्केट से वो लोग भी निकल जाएंगे पैसा लेके। तो यहाँ पे हमें क्या करना चाहिए, ये चीज आपको समझना बहुत जरूरी है। तो यहाँ पे देखो, मार्केट अभी तो चांसेस है ऊपर जाएगा, बट यहाँ पे क्या करना चाहिए? देखो सिंपल फॉर्मूला मेरा यह है कि जब मार्केट काफी हाई होता है, यानी जब मार्केट तेजी से भागता है, तो यहाँ पे आपको स्मॉल कैप मिड कैप कंपनियों में इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए। यहाँ पे आप लार्ज कैप कंपनी में इन्वेस्टमेंट करो। और जब मार्केट नीचे गिरेगा, डाउनफॉल होगा, क्रैश होगा, तो वहां पे आपको स्मॉल कैप यानी मिड कैप स्टॉक जो होते हैं वो काफी डाउन होते हैं ना, आपको उस समय बाइंग अपॉर्चुनिटी खोजना होता है एंड वहां पे आप स्मॉल कैप मिड कैप में इन्वेस्टमेंट करो तो आपको काफी ज्यादा आपको स्टॉक्स परचेज कर पाओगे और आप फायदे में रह पाओगे। बट जब मार्केट ऊपर उठेगा तो आपको सभी चीज हाई वैल्यू में मिलेगा, जो पांच रुपए का चीज है वो पचास रुपए में मिलेगा। तो यहाँ पे मेरा ये मानना है कि आपको अगर लॉन्ग सम इन्वेस्टमेंट करना है देन आपको small cap and mid cap stocks से दूर रहना चाहिए। अगर आपने रिसेंटली डाटा देखा होगा तो स्मॉल कैप ऑलरेडी काफी हाई जा चुका है। मैं अगर जो डाटा मेरे पास है अभी तक 44% लास्ट वन ईयर का डाटा दिखा रहा है, 44% स्मॉल कैप ग्रो हो चुका है। बट अगर मैं निफ्टी इंडेक्स का मैं बात करूं, जो लार्ज कैप इंडेक्स है, 15 टू 16% मार्केट ग्रो हुआ है, जो डाटा मैं आपको दिखा पा रहा हूं अभी, अगर आप मेरे स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे तो लास्ट सिक्स मंथ का डाटा ये दिखा रहा है 18.08% मार्केट ग्रो हुआ है। बट यहाँ पे चांसेस है कि मार्केट अभी जो निफ्टी वाली जो मार्केट है ना, निफ्टी इंडेक्स है, वो थोड़ा और भी चांसेस है ऊपर जाने का। जो स्मॉल कैप मिड कैप वाली है, ये आप पे आपको अपॉर्चुनिटी मिलेगा, गिरावट होगा तो यहाँ से आप दूर रहिए। मैं नहीं कह रहा हूं कि आप स्मॉल कैप पे इन्वेस्टमेंट ना करो। देखो अगर आप इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं तो आप काफी एनालिसिस करो, या फिर प्रोफेशनल जो सेबी रजिस्टर्ड एडवाइजर होते हैं उनके सर्विस लो आप, उसके हिसाब से आप इन्वेस्टमेंट करो। अगर आपको लॉन्ग सम डालनी है तो मैं तो कहूंगा भाई ये सबसे दूर रहो। आप बेटर है कि निफ्टी इंडेक्स में इन्वेस्टमेंट करो अगर कुछ लॉन्ग सम करनी है, या फिर अगर आप एसआईपी चला रहे हो, कर रहे हो ऑलरेडी कोई स्मॉल कैप मिड कैप में, तो उसे बंद मत करो, इसे चलाते रहो। बट मैं यहाँ पे कह रहा हूं कि अगर आपको इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करनी है तो आप लार्ज कैप इंडेक्स में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। दैट इज कंप्लीटली बहुत ही आसान है निफ्टी 50 में इन्वेस्टमेंट करना। कोई भी म्यूचुअल फंड एप्लीकेशन में जाके निफ्टी 50 इंडेक्स में आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। अगर आप थोड़ी सी ज्यादा रिस्क लेना चाहते हो, नहीं भाई मुझे थोड़ी सी और प्रॉफिट चाहिए, मैं थोड़ा सा यहाँ पर रिस्क लेना चाहते हो, तो आप portfolio इन्वेस्टमेंट अप्रोच फॉलो कर सकते हो। अभी portfolio इन्वेस्टमेंट अप्रोच क्या है, मैं यहाँ पे स्मॉल केस के बारे में बोल रहा हूँ। मेरे सारे वीडियो में मैं स्मॉल केस को पिंच करता रहता हूँ, क्योंकि स्मॉल केस को काफी मैं पर्सनली अच्छा मुझे लगता है, मैं इन्वेस्टमेंट करता रहता हूँ। बहुत तरह तरह का पोर्टफोलियो मिल जाता है। अगर आपको स्मॉल केस के बारे में पता नहीं है, आपको नहीं आता है क्या है क्या चीज, तो आप ये वाली वीडियो देख लेना, कंप्लीट इंफॉर्मेशन है कैसे काम करता है स्मॉल कैप क्या है, ये सारे चीज मैं अच्छे से समझाया। आप एक बार देखो, आपको वीडियो समझ में आ जाएगी, स्मॉल कैप समझ में आ जाएगी। पर जो लोग स्मॉल कैप के बारे में जानते हैं, मैं उनके लिए यही कहूंगा कि आप थोड़ा सा निफ्टी 50 इंडेक्स में भी इन्वेस्टमेंट करो, या फिर आपको ऐसे पोर्टफोलियो में आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए जहां पे लार्ज कैप का एक्सपोजर ज्यादा हो। यानी मैं कह रहा हूँ कि कोई फ्लेक्सी के portfolio पे आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो अगर आपको लॉन्ग सम करनी है। अगर आप एसआईपी कर रहे हो किसी स्मॉल कैप स्मॉल कैप कंपनियों का जो स्मॉल केसेस होता है तो वहां पे आप एसआईपी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट अगर आप चाहते हो कि थोड़ा बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट करें, लॉन्ग सम थोड़ा आपके पास है, तो आप निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स में कर सकते हो, या फिर आप फ्लेक्सी कैप यानी मल्टी कैप वाली portfolio जो है, जैसे तेजी मंडी हो गया आपका, Gulaq Gear सिक्स हो गया, BM Nifty top twenty small case हो गया, ये सब जो स्मॉल केस है ये थोड़ा सा मुझे पर्सनली लगता है कि यहाँ पे चांसेस है हम यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो फिलहाल आप इतना समझ लो, अभी आप लमसम इन्वेस्टमेंट से दूर रहो। अगर आपको करनी है लमसम थोड़ी बहुत तो आप थोड़ा सा वेट कर जाओ, या फिर अगर आप चाहते हो कि नहीं मुझे इन्वेस्टमेंट करना है, फिर मान लो आपके पास पांच लाख रुपए है, तो मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि आप पांच लाख पूरा भर्ती कर दो, यहाँ पे चांसेस भी लेना चाहिए, मैं भी थोड़ा बहुत चांसेस ले रहा हूँ। तो आप यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, या फिर लार्ज कैप का कोई इंडेक्स और होगा और लार्ज कैप का कोई portfolio होगा, वहां पे आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। या फिर जैसे मैंने आपको कहा ये सारे स्मॉल केस जैसे Gulaq Gear सिक्स हो गया आपका, तेजी मंदी फ्लैगशिप हो गया, निफ्टी टॉप बीएम का बसंत माहेश्वरी जी का हो गया, ये सारे आप portfolio देख सकते हो और बहुत ही अच्छे स्मॉल केसेस है, यहाँ पे थोड़ी बहुत आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, फिर आप एसआईपी कर सकते हो, आपके लिए फायदेमंद होगा। तो मोटा मोटी मेरा यही कहना है कि अगर आप ये सिनेरियो में, ये सिचुएशन में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो यहाँ पे आप थोड़ा सा ध्यान रखो, मार्केट को देखो, फिर आप देखो मार्केट में सिचुएशन क्या हो रहा है एंड जो आप एसआईपी कर रहे हो उसको कंटिन्यूटी करते रहो, ये आपके लिए फायदेमंद हो सकता है। सो फ्रेंड्स, आई बिलीव आपको भी आइडिया लग गया होगा कि इलेक्शंस ईयर में मार्केट का हालत क्या होता है एंड अगर आप यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो आपको कैसे इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। जैसे कि मैंने आपको कहा कि यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स के साथ आप जा सकते हो, और अगर आप थोड़ा सा रिस्क लेके स्मॉल केस में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो आप ये सारे जो मल्टी कैप वाली portfolio है मैंने उसके बारे में आपको बताया, जैसे तेजी मंडी फ्लैगशिप हो गया, Gulaq Gear सिक्स हो गया, ये सब स्मॉल केस आप ट्राई कर सकते हो। और अगर आप इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो अभी Gulaq Gear सिक्स का कूपन कोड भी है, मेरा वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, आप उसे यूज कर सकते हो, आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा स्टार्ट करने के लिए, तो आप वहां पे इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। फिलहाल आप इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप खुद का रिसर्च करो, एनालिसिस करो। ये मेरा आपके लिए एडवाइस नहीं है, मैं आपको नहीं कह रहा हूं कि आप इसमें इन्वेस्टमेंट करो, मैं ये कह रहा हूं कि आप इससे ट्राई कर सकते हो, कंसिडर कर सकते हो, but before that you should analyse your first and आप सब कुछ एनालाइज करने के बाद, डाटा देखने के बाद आप यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करने के लिए आओ। अगर आपको कुछ नहीं आता है, इन्वेस्टमेंट इतना पता नहीं होता है, आप निफ्टी फिफ्टी के साथ आराम से जा सकते हो, म्यूचुअल फंड जो इंडेक्स फंड होता है उसके साथ जा सकते हो, आपके लिए फायदेमंद होगा। सो आई बिलीव कि आपको ये वीडियो से कंप्लीट आइडिया मिल गया होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करके बताइए, चैनल पे अगर नहीं हुए तो सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि अगर आप बेल आइकन को प्रेस करते हो तो जब भी मैं ऐसे ही वीडियो लेके आता हूँ तो आपके पास नोटिफिकेशन मिलता रहेगा और आप मेरे वीडियो देख पाओगे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.